लाउड स्पीकर पर अजान से दूसरों को हो रही परेशानी को लेकर अब भाजपा विधायक आकाश विजयवर्गीय भी कूद पड़े हैं। आकाश का कहना है कि अगर आपको नमाज पढ़ना है तो आप बंद कमरे में या मस्जिद में पढ़ें। मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि किसी को भी जबरदस्ती कोई चीज़ सुनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं कोई चीज़ नहीं सुनना चाहता हूं तो फिर भी मुझे वो चीज़ ज़बरदस्ती सुनना पड़ रही है तो यह गलत है। अगर आप अपने धर्म को मानते हैं और रोज़ नमाज पढ़ना चाहते हैं, अजान चाहते हैं तो आप इकट्ठा होकर बंद कमरे में पढ़ें। जो नहीं सुनना चाहता उसको सुनाने की क्या ज़रूरत है। इसका बहुत बड़ा प्रभाव होता है। विजयवर्गीय ने कहा कि एक ही स्थान पर अगर आप रोज कोई मंत्र पढ़ो तो यूं ही आपका जीवन मुक्त हो जाए, कल्याण हो जाए। यह एक बहुत बड़ी चीज़ है कि रोज एक ही दिन एक ही समय पर मंत्र सुनना। अगर कोई नहीं सुनना चाहता तो वो दूसरे धर्म को मानता है, दूसरे मंत्र पढ़ता है, ग्रंथ पढ़ता है और ज़बरदस्ती सुनाया जाए तो मुझे लगता है कि सारी चीज़ें नियम से होनी चाहिए। लाउड स्पीकर पर हनुमान चालीसा को लेकर उन्होंने कहा कि जब यह नहीं रोका जा रहा है तो इसके विरोध में हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं। यह विरोध प्रदर्शन का एक तरीका है, यह नियमित चली आ रही चीज़ नहीं है। यह ध्यानाकर्षण करने का तरीका है। जो भी नियम में हो वह होना चाहिए, लाउड स्पीकर पर बंद होना चाहिए। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने जितना हिंदुओं के खिलाफ काम किया है, विरोध किया है, फिर राम मंदिर कह लें, राम सेतु कह लें, उन लोगों के खिलाफ हिंदू समाज जागृत हुआ है। वे उसे ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। समाज जागरूक व समझदार है, वह जानता है भाजपा ही देश के लिए सही है। भाजपा ने हमेशा से ही, चाहे वह एस टी एस सी हो, ओबीसी हो, का कल्याण हो, इसका प्रयास किया है। मुख्यमंत्री खुद ओबीसी समाज से आते हैं। भाजपा ने हमेशा S T S C OBC का हित चाहा है। कांग्रेस ने पंचायत चुनाव को लेकर आरक्षण के खिलाफ कोर्ट में याचिका दायर की थी। उन्होंने पंचायत चुनाव रुकवाने का पूरा प्रयास किया था। मुझे लगता है चुनाव होने चाहिए और ओबीसी आरक्षण के साथ होना चाहिए। मैंने कोर्ट का पूरा फैसला नहीं पढ़ा है, लेकिन हमारी सरकार इसी दिशा में काम कर रही है।
रोज अगर कोई नहीं सुनना चाहता है और उसे एक तय समय पर आ, कोई भी अजान अगर सुना सुन आ, सुना आ, सुना सुनाई जाती है और वो नहीं चाहता है सुनना तो ये गलत है। अगर आप अपने धर्म को मानते हैं, आप प्रतिदिन नमाज पढ़ना चाहते हैं, अजान चाहते हैं, तो आप अपने इकट्ठा हों और पढ़े ना, बंद कमरे में पढ़े।